एक तारिक थी पति अपनी सेलरी लेकर शाम को ठका हुआ घर आया पतनी इसे इंतजार में थी कि कब पति आएगा पतनी ने उसके आते ही उसे गरमा गरम चाई पिलाई और पूछा कि सेलरी आगई होगी आपकी आज तो पति मुस्कुराहट के साथ बोला कि हाँ और इस महिने ओवर टाइम का 12,000 रुपे बॉनस भी मिला है पतनी की खुशी का ठिकाना नहीं रहा पतनी मीठी आवाज में बोली क्या हम इस रविवार को शौपिंग कराए तो पति बोला कि ठीक है लेकिन सिर्फ एक शर्त पर कि यदि तुम हपते में कम से कम एक बार मेरी मा से फोन पर बात कर उनका हाल पुछोगी तो पतनी ने दबी आवाज में हा कर दी पती सिर्फ ये चाहता था कि उसकी मा और उसकी पतनी के बीच जो भी अनबन है वह दूर हो जाए ठीक दो मिनट बाद पती के मुबाइल पर मा का फोन आया उदर से मा बोली कैसे हूँ बेटा बेटा ब अभी सेलरी आई है इसलिए फोन करके पैसे मंगवाना चाहती है लेकिन मैं एक पैसा भी नहीं देने दूंगी इस बार तो उदर मा बोली बेटा थोड़ी मदद चाहिए तो बेटा बोला बोलिये मा क्या हुआ मा बोली बेटा इस महिने पांच हजार रुपे मिल सकते है क् पती हर काम अपनी पत्नी से पूछ कर ही करता था उसने ये बात अपनी पत्नी से पूछी तो पत्नी बोली कि बोल दो कि अभी सेलरी नहीं आई है बेटे ने मा से कहा कि मा अभी सेलरी आने में टाइम है मा बोली बेटा कैसे भी करके भीजवा दो प्लीज हॉस्पिटल में इलाज के लिए चाहिए? पती ने ये बात पत्नी से दोहराई. पत्नी बोली मा से बोल दो कि सरकारी होस्पिटल में इलाज करवावले. पती ने मा को यही सला दी तो मा बोली बीटा उदर इलाज सही से नहीं होता और वह ध्यान भी नहीं रखते। इस बार तो पत्नी को गुसा आ गया और वह अपने पती से बोली कि बोल दो उन्हें कि हमारे सर पर पहले से इतना बोज है और अब इससे ज़ादा हम सह नहीं पाएंगे इसलिए सरकारी होस्पिटल में ही इलाज करवाओ पत्नी के शब्द बिगड गए ये बोलते हुए कि व मा इस महीने नहीं हो पाएगा इसलिए सरकारी होस्पिटल में ही करवा लिजिए आप इलाज मा उधर से भेख मांगने लगी कि बेटा प्लीज 2,000 रुपे तो दे दो तो पती आखों में आसु के साथ पत्नी से बोला कि कम से कम 2,000 रुपे तो देने दो पत्नी घुसे में लेकिन जैसे तैसे मान गई और बोली कि ठीक है बोल दो कि 2000 रुपे भिजवा देंगे कल तो इधर पती बोला सासुमा आपको कल 2000 रुपे भिजवा दूंगा पती के मुझसे इस बार मा की जग सासुमा सुनते ही पत्नी को चक्कर आने लग गई जुबान लड़ खड़ाने ल लेकिन तुमने कभी मेरी मा को अपनी मा की तरह समझा ही नहीं पत्नी इस बार जोर से रूप पड़ी और फोन में माफी मांगने लगी कि मुझे माफ कर दो मा मुझसे बहुत बड़ी गलते हुई है तो उधर से मा बोली बेटी यदि सिर्फ एक मा का दिल दुखाया होता त माफ कर देती लेकिन तुमने तो आज एक नहीं बलकि दो मा का दिल दुखाया है यदि आज मैं तुम्हें माप भी कर दू तो भी उपर वाला तुम्हें माफ नहीं करेगा दोस्तो ऐसा माना जाता है कि अगर उपर वाला भी मा का कर्ज चुकाने आ जाए तो वो भी कंगाल हो जाए एक माँ खुद मौत के मूँ में जाकर जिन्दगी को जन्म देती है उस माँ का सम्मान करे माँ तो माँ होती है उसको मरने से पहले जीते जी ना मारे दोस्तो इस कहानी को लेकर आपकी क्याराई है नेचे कमेंट करके ज़रूर बताएगा और दोस्तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करेगा और जादा से जादा लोगों तक शेर करेगा और दोस्तो ऐसे ही और भी इंस्पिरेशनल वीडियो के लिए सबस्क्राइब करे हमारी यूटूब चैनल को और फेस्बुक पर फॉलो करे हमारे पेज को धानिवाद